मानव के अंदर का भै, जो हर चीज से आपको कहीं इज्जत का भै, कहीं समाज का भै, कहीं जीवन का भै, कहीं मरने का भै, कहीं बूत पिशाच और इन चीजों का भै, परिवार का भै, शरम, कहीं कुछ गलत ना हो जाए, इस प्रकार के कहीं कामियाब ना हो, कहीं कहीं हमारा कोई कुछ कर दे कहीं मेरे से कोई गलती न हो जाए कैसी जिन्दगी होगी इस परकार के जीवन में अनेकों अनेक डर होते हैं जिन डरों के कारण आपकी कामियाभी भी रूख जाती है आपका जो जीवन है जो आगे बढ़ना होता वो भी रूख जाता है और जो आपकी शफलता आपका इंतजार कर रही है वो भी रूख जाती है और जो आपके शरीर के अंदर फिर कंपन सरू हो जाती है आपका दिमाग दिरे दिरे कम जब आप देशत के अंदर होते हैं डर के अंदर होते हैं आपका दिमाग थोड़ा सा कम काम करने लगता है आपके दिमाग के अंदर नेगेटिव नेगेटिव थोट आने लगते हैं जो है ही नहीं जो हो ही नहीं शकता उसकी और भी दिमाग भागने लगता है क मान लिया हो रहा है और होने वाला है इस भैख से अगर आप नहीं निकलोगे इस भैख को आप दूर नहीं करोगे इस से उपर नहीं उठोगे तो ना जीवन में शफल हो पाऊगे ना समाज में शफल हो पाऊगे ना आगे बढ़ पाऊगे ना आपके लिए यह पोजिटिव स जब आप अपने आत्म विश्वास को जगाओगे मन मजबूत करो कि मुझे जो करना है करना है उसके उपर सोच विचार करके और फिर फैसला लो और अंदर में जो आपको डर पैदा हुआ है जो गवराट हो रही है जो आपको दबा रही है उसको आप दबा दो और विचार तालमेल मन बुद्धी का इस परकार से करो कि संसार के अंदर ऐसी कोई ताकत नहीं है संसार के अंदर ऐसी कोई सक्ति नहीं है जो आत्मा के उपर भी भारी हो सके जो जीवन के उपर भी भारी हो सके और आप उस नेगटिव थोट को तोड़ करके पोजिटिव में उसको बदल दो, जब positive में आप उसको बदल दोगे, तो फिर आपके अंदर जो सक्ती है, वो और ज्यादा मजबूत हो जाएगी, थोड़ा सा आप जिस परकार से डर होता है, डर में आदमी क्या सोचता है, कभी अनुमान जी को याद करेगा, कभी अपने इष्ट को याद करे अनेकों रूपों में देवी देवताओं को याद करेगा, जिसके उपर वरोसा है उसको याद करेगा, मन में उनके परतिशर्दावत्पन करेगा, और जितना बैह होता है, उतना ही इन्सान उस परमातमा की और बढ़ने की कोशिश करता है, तो ये भी अच्छा है, कि आप अगर उसको रूटीन से याद करोगे तो आपके अंदर भै होगा ही नहीं, आप उस चीज को गहराई तक कुछ ओर थिंकिंग की कुछ होने वाला नहीं है, फिर भी आप उसकी कलपनाएं करके उसमें डूब जाते हो, और उन कलपनाओं में इतना गहरा उतर जाते हो, ये भी मैं कहा हूं, कैसा हूं, कैसे जी रहा हूं, कैसे होना चाहिए, क्या सोच रहा हूं, कैसे विचार चल रहे हैं, मैं सुरक्षित हूं नहीं हूं, सब कुछ भूल जाता है, बस ओर थिंकिंग आगे ये हुआ तो क्या होगा, आगे ये हुआ तो क्या होगा, आगे इस परकार स जब आपको निकाल करके फैक दो और जब आपके अंदर एक नया जो सुपन होगा एक नई उमीद कायम होगी और आप अपने इस डर के उपर विजय प्राप कर लोगे